नॉर्दन आइलेंड के एडवेंचर लेखक और टीवी प्रेजेंटर बेर ग्रिल्स हिंदुस्तान में चर्चा का विशय बने हुए हैं दरसल प्रथानमेंटरी नरेंद्र मोदी के साथ उनका खास शो जल्द पिसारत होने वाला है मैन वर्सेज वाइल नाम की एक टीवी सीरीज दुनिया भर में लोग प्रिया है और इस शो में पिम नरेंद्र मोदी उत्तराखन के जिम कॉर्बिट नाशनल पार्क में अपनी एडवेंचर स्किल्स का प्रदर्शन करके नजर आएंगे ब्रिल्स ने साल 1994 से लेकर 1997 तक ब्रिटिश आर्मी में अपनी सेवाई दी थी उन्होंने साल 1994 में 21 रेजिमेंट ऑफ स्पेशल एर सर्वेस जोइन की थी जहां उन्होंने सर्वाइवल की कई तक्मीकों को सिखा था साल 1997 में उनका एक भयानक अक्सेडेंट हुआ था उन्होंने फ्री फॉल पैराशूट का इस्तमाल किया था और 16,000 फीट की उजाई पर उनकी कैनोपी फट गई थी जिसके चलते वे अपनी पीट के बल गिरे थे जिससे उनकी तीन रीड की अस्थियां टूब गई थी उन्होंने इस एक्सेडेंट के बारे में बात करते में कहा था कि मुझे मैं मैं पैराशूट को कट कर लेना चाहिए था लेकिन मैंने टाइमिंग में चुक हो गईगी उन्होंने अगले 18 महीने मिलिच्वी रीहब में बिताये थे और इसके साथ ही साथ वे अपने बच्पन के सपने को पूरा करने में भी लग गये थे ये सपना माउंट एवरेस्ट की चड़ाई का था ग्रिल्स हमेशा से ही भारतिया आर्मी को पसंद करते आए हैं रिपोर्ट्स के अनुसार ग्रिल्स अपने एक डोस्त व्याटी के साथ भारत में माउंटेनीरिंग सीखने आये थे व्याटी की फैमिली एक रिटायर्ड भार्तिया आर्मी आफिसर को जानती थी और दोनों न कि इसी आर्मी ऑफिसर के कुछ महीने हाइकिंग और मांटनेरिंग की सिकिल्स की थी। रिपोर्ट्स के अनुसार गृल्स भारतिय सेना के ऑफिसर्स की लाइफ और भारत की भौगौलिक परिस्थितियों से काफी प्रभावित हुए थे। वे भारतिय आर्मी को जोइन करना चाहते थे क्यूकि वे भारतिय आर्मी के एडवेंचरस लाइफ से काफी प्रभावित है। लेकिन भारतिय सेना चाह कर भी इस डालेंटेट शक्स को अपने साथ नहीं जोड सकती थी, क्योंकि इंजिन आर्मी सिर्फ ऐसे लोगों को स्वीकार करती है, जिसकी नागृत का भारतिय हो या फिर जो नेपाल, भुतान और तिबित के लोग हो। रिपोर्ट्स के अनुसार वे इस बात से भी प्रभावित थे कि कैसे भारत में पाकिस्तान के 94,000 सैनेकों के सरेंडर के साथ ही बांगला देश को आजाद कराया था, हाला कि भारत की नागृत्ता ना होने के चलते उनके ये ख्वाप पूरे नहीं हो पाए, लेकिन वे इसके बावजूद भारत्यार्मे के साथ सिख्किन में अच्छा टाइम बिदा चुके हैं, साल 2004 में ग्रिल्स को लेटनिन कमांडर की उपाधी से नवाजा गया था, और साल 2013 में रॉयल मरीन रिजर्व ने उन्हें लेटनिन करनल का भी रैंक दिया था, 16 मैं 1998 ग्रिल्स को अपना ये कार नामा करके दिखाया, गौर्त अलब है की ग्रिल्स पीयम मूदी के अलावा, अमेरिका के पूर्फ राष्ट पती बराको मामा के साथ भी एडवेंचर शो शूट कर चुकी हैं, इसके अलावा हॉल वुड के स्टार्स के साथ भी उन्होंने ऐसी एडवेंचर सीरीज शूट की थी, और वो कामयाब हुए, उन्होंने अपने एक्सेजिन्ट के 11 महीने बाद माउंट अवरिस्ट की चड़ाई की, 23 साल के उन्होंने ये कार नामा करके दिखाया, गौर्त अलब है की ग्रिल्स पीयम मूदी के अलावा, अमेरिका के पूर्फ राष्ट पती बरा